महरानी एलिजबेद दुतिये के निधन के बाद बृतेन के नए किंग उनके वेटे प्रिंस चार्ल्स होंगे और उन्हें किंग चार्ल्स तृतिये के नाम से जाना जाएगा नए किंग के रूप में उन्हें क्या कहा जाएगा यही नए चार्ल्स तृत्रिये का पहला फैसला है पनमपरा के मुताविक पे अपने लिए चार नाम चार्ल्स, फिलिप, अर्थर, जॉर्ज में से किसी एक का नाम चुन सकते थे साथ ही उनकी पतनी कैथरीन को डचेस ओप कारनवाल के नाम से जना जाएगा अब बात करते हैं चार्ल्स तृत्रिये की ताजपोशी कैसे होगी और उसका प्रोसेस क्या होगा आपको बता दे कि लंदन में जब किसी राजा या रानी का निधन होता है तो उसके निधन के बाद 24 घंटों के भीतर लंदन इस्थित सेंट चॉम्स पैलेस में एक सेरिमोनियल बॉडी की सभा आयुजित किया आती है जिसमें वरिष्ट सांसद, सीनियर सिबिल सर्वेंट, कॉमन वेल्थ हाई कमिशनर और लंदन के लॉड मेर शामिल होते हैं इस सभा में आर्दिकारिक तौर पर चार्ल्स को राजा घोशित किया जाएगा सामानने तौर पर इस कारिक्रम में 700 से ज्यादा लोग शामिल होते हैं लेकिन इस बार इतनी संख्या की गुंजाईश नहीं दिख रही है क्योंकि शॉर्ट नोटिस पर कारिक्रम आयुजित किया जा रहा है 1952 में जब एलिजबेट वितिये क्वीन बनी थी तब तकरीबन 200 लोग इसके कवाह वने थे पारंपरिक रूप से राजा इसमें शामिल नहीं होता है इस कारिक्रम की शुरुआत राजाया रानी के निधन की खोशना से की जाती है ये खोशना उची आवाज में होती है और प्रेयर्स के बाद डिवंगत राजाया रानी की उपलब्धियों को गिनाया जाता है साथी नए राजाया रानी की खोवियों को भी गिनाया जाता है इन सभी कोशना पत्र पर प्रधानमंत्री और कई सीनियर ओफिसर साइन करके आगे की कारवाही करते हैं और इस कारिक्रम में ये भी तैय होता है कि नए किंग के सक्ता समालने के तुरंट बाद क्या बदलाव किये जाएंगे 28-27 से चली आ रही इस परंपरा के मताबिक एक दिन बाद असेशन काउंसिल की बैठक होती है इसमें राजाया रानी भी शामिल होते हैं इस दोरान कोई शाही शपत ग्रेंट कारेक्रम नहीं किया जाता लेकिन बड़ंपरा के मताबिक राजाया रानी चर्च और इसकोट लेंड को संदक्षित करने की शपत लेते हैं जिसके बाद सेंट जेम्स पेलिस की बालकनी में एक सारवजनिक गोशना की जाती है। ये गोशना एक अधिकारी करता है जिसे गायटर किंग ओफ आर्म्स कहा जाता है। जैसे एक बार वो गोशना करेगा प्रिंस चाल्स तृतिये प्रिटेन के नई किंग है। इसके बाद बिटेन का राष्टगान गाया जाएगा और 70 साल के बाद बिटेन के राष्टगान में एक शब्द को बदला जाएगा। और ये शब्द है God Save the Queen के स्थान पर God Save the King गाया जाएगा। आपको बता दें कि नए राजा की गोश्णा होने के बाद भी चार्ल्स को ताजपोशी के लिए इंतजार करना पड़ सकता है क्योंकि इसकी तैयारियों में वक्त लगेगा इससे पहले कुईन एलियावेत को भी करीब 16 महीने इंतजार करना पड़ा था फरवरी 1952 में उनके पिता का निधन हुआ था लेकिन जून 1953 में उनकी ताजपोशी की गई थी